क्या आप जानते हैं tabacoo के अलावा कुछ ऐसी सब्जियों के बारे में जिनमें निकोटिन्स होते हैं? या कभी आपने ये सोचा है कि हमें बुखार क्यों आता है? और क्या आप ये जानते हैं कि diesel car petrol car से महंगी क्यों होती है? तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग Facts जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नंबर फाइव, आपने अक्सर देखा होगा कि डॉक्टर इंजेक्शन लगाने से पहले हमारी स्किन पर कुछ लगाते हैं, पर क्या आप जानते हैं कि ये लिक्विड क्या होता है और इसे इंजेक्शन लगाने से पहले क्यों लगाया जाता है? तो चलिए जानते हैं। हम जब भी डॉक्टर के पास इंजेक्शन लगाने जाते हैं तब हम ये देखते हैं कि डॉक्टर इंजेक्शन लगाने से पहले और इंजेक्शन लगाने के बाद कुछ लिक्विड सा लगाते हैं और ये लिक्विड 70% आइसोप्रोपिल अल्कोहल होता है या वो इथेनॉल अल्कोहल भी हो सकता है। ये जो 70% आइसोप्रोपाइल अल्कोहल होता है उसमें 70% का मतलब होता है कि उसमें 70% आइसोप्रोपाइल अल्कोहल और 30% पानी होता है और इसे सर्जिकल स्पिरिट या रबिंग अल्कोहल भी कहते हैं। ये जो अल्कोहल होते हैं वो रोगाणुरोधक होते हैं, यानी जर्म्स बैक्टीरियाज को ख़त्म करते हैं। तो इनको इंजेक्शन लगाने से पहले त्वचा पर लगाने से त्वचा पर जो बैक्टीरिया जर्म्स वगैरह जो होते हैं वो मर जाते हैं और जिसके कारण हमें इन्फेक्शन वगैरह नहीं होता है, क्योंकि हमारी त्वचा पर कई सारे जर्म्स बैक्टीरिया होते हैं और इंजेक्शन लगाते वक्त ये सुई के द्वारा हमारे अंदर जा सकते हैं, जिसकी वजह से हमें इन्फेक्शन हो सकता है। तो इस इन्फेक्शन को कम करने के लिए त्वचा के ऊपर स्पिरिट लगाया जाता है। साथ ही स्पिरिट को जिस बॉटल से दवाई ली जाती है उस बॉटल को भी लगाया जाता है ताकि बॉटल्स के ऊपर जो बैक्टीरिया होते हैं वो ख़त्म हो जाए और सुई पर कोई भी जर्म्स न रहे। साथ ही स्पिरिट का इस्तेमाल जर्म साफ करने के लिए भी किया जाता है। इसके अलावा ऑपरेशन करने से पहले और ऑपरेशन करने के बाद भी त्वचा पर स्पिरिट लगाया जाता है ताकि हमें किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन न हो पाए। इसके अलावा ऑपरेशन में जिन उपकरणों का इस्तेमाल किया जाता है उनको भी साफ करने के लिए स्पिरिट का इस्तेमाल किया जाता है। उन उपकरणों को इस्तेमाल करने से पहले और इस्तेमाल करने के बाद भी स्पिरिट से क्लीन किया जाता है। साथ ही मेडिकल फील्ड्स में हाथों को क्लीन करने के लिए भी स्पिरिट का यूज़ किया जाता है। इसी के साथ इलेक्ट्रॉनिक फील्ड में इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को क्लीन करने के लिए भी स्पिरिट का इस्तेमाल किया जाता है। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि इंजेक्शन लगाने से पहले त्वचा पर डॉक्टर हमें ये लिक्विड क्यों लगाते हैं। नंबर फोर, आप जानते हैं कि क्या hawai jahaj हवा में एक जगह पर स्थिर रह सकता है? तो बता दें कि हाँ, कुछ खास प्रकार के ही hawai jahaj एक जगह पर स्थिर रह सकते हैं। कुछ विशेष जेट plane हैं जो हवा में सीधे उड़ान भर सकते हैं, जिन्हें वी टी ओ एल यानी vertical take off and landing hawai jahaj कहा जाता है। ऐसे प्रकार के ही hawai jahaj हवा में एक जगह स्थिर यानी बिना आगे पीछे करे मंडरा सकते हैं। For example F three five B Lightning two jet.
जो हवा में एक ही जगह स्थिर रह सकता है। इसी के अलावा मिलिट्री एयरक्राफ्ट का बेल बोइंग वी ट्वेंटी टू और स्प्रे ये भी हवा में एक ही जगह पर स्थिर रह सकता है। हालांकि हेलीकॉप्टर्स भी हवा में एक ही जगह पर मंडरा सकते हैं और बाकी के जो hawai jahaj होते हैं वो एक ही जगह पर नहीं रुक सकते हैं, जैसे कि कमर्शियल hawai jahaj वगैरह। इन विमानों को भी अगर हवा में स्थिर रहना होगा तो इनका भी जो अलग-अलग फोर्स होता है, जैसे कि weight force, lift force, thrust force, drag force, इन सभी फोर्स को बैलेंस में रखना होगा। इन सभी फोर्स को जैसे वेट फोर्स है वो hawai jahaj को नीचे लाता है, लिफ्ट फोर्स है वो hawai jahaj को ऊपर उठाता है, थ्रस्ट फोर्स है वो hawai jahaj को आगे बढ़ाता है और ड्रैग फोर्स है जो hawai jahaj को पीछे धकेलता है। तो इन सभी फोर्स को बैलेंस में रखना होगा या फिर वेट और लिफ्ट फोर्स को कैंसिल आउट करना होगा, थ्रस्ट और ड्रैग फोर्स को भी कैंसिल आउट करना होगा, तभी कोई भी hawai jahaj एक ही जगह स्थिर रह सकता है। अब बेसिकली देखा जाए तो ये थियोरेटिकली पॉसिबल है, लेकिन प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है। तो अब जानते हैं कि क्या hawai jahaj में चाबी लगती है। तो मैं आपको बता दूं कि कुछ hawai jahaj में चाबी का इस्तेमाल होता है तो कुछ hawai jahaj में चाबी का इस्तेमाल नहीं होता है। ये hawai jahaj के कैटेगरीज के ऊपर डिपेंड करता है। hawai jahaj चार कैटेगरीज में आते हैं, जैसे कमर्शियल एयरप्लेन, दूसरा है जनरल एविएशन एयरक्राफ्ट, तीसरा है प्राइवेट जेट और चौथा है मिलिट्री जेट। ये जो कमर्शियल एयरप्लेन होते हैं उनमें चाबी का इस्तेमाल नहीं होता है। जहाज को शुरू करने के लिए पुश या टॉगल बटन का इस्तेमाल किया जाता है और जो जनरल एविएशन एयरक्राफ्ट होते हैं उनमें चाबी का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इनको रात भर बिना टावरों के हवाई अड्डे पर या विदेशी हवाई अड्डों पर पार्क किया जाता है जहां पर सिक्योरिटी की कमी होती है। साथ ही ऐसे प्लेन्स में चाबी का इस्तेमाल मेन डोर को, फ्यूल के कैप को, सामान के डब्बों को बंद करने के लिए किया जाता है। प्राइवेट जेट में भी plane को शुरू करने के लिए चाबी का इस्तेमाल नहीं होता है, वहाँ पर टॉगल या पुश बटन का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन plane में दरवाजे और बाहरी कंपार्टमेंट को बंद करने के लिए चाबी का इस्तेमाल किया जाता है। मिलिट्री जेट में भी चाबी का इस्तेमाल नहीं होता है, वहाँ भी जेट को शुरू करने के लिए टॉगल या पुश बटन का इस्तेमाल किया जाता है। नंबर थ्री, हम सब जानते हैं कि किसी चीज़ की लत होना बहुत बुरी आदत होती है। हमें कोई भी ऐसी लत नहीं लगानी चाहिए, चाहे वो cigarette की हो, tabacoo की हो या शराब की हो। हमें ऐसी कोई भी लत नहीं लगानी चाहिए। इनसे हमें बहुत सारी बीमारियां हो सकती है, डेथ भी हो सकती है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि tabacoo और cigarette में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में निकोटिन पाया जाता है। निकोटिन एक उत्तेजक होता है, एक एल्कोलाइड होता है जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक होता है, जहरीला होता है। तो इस वजह से हमें इन सब में से किसी की भी लत नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि इसमें जो निकोटिन होता है वो हमारे शरीर पर असर डालता है। इससे हमें कैंसर हो सकता है, हमें लंग्स की बीमारियां हो सकती हैं, और कई खतरनाक बीमारियां हो सकती हैं। पर क्या आप जानते हैं कि निकोटिन सिर्फ cigarette या tabacoo में ही नहीं होता, बल्कि बाकी चीज़ों में भी होता है। हमारे घर में जो सब्जियां होती हैं, जो फल होते हैं, उनमें भी निकोटिन पाया जाता है। इन सब्जियों में जो निकोटिन पाया जाता है उसकी मात्रा कम होती है, लेकिन अगर हम इनकी तुलना tabacoo या cigarette से करें तो ये सब्जियां इतनी जहरीली नहीं होती हैं। इनसे हमें ज़्यादा हार्म नहीं होता है, क्योंकि जब हम सब्जियों को पकाते हैं तब उनमें निकोटिन की मात्रा कम हो जाती है और हमारे डाइजेशन में वो ज़्यादा जहरीली नहीं रह जाती है। जो सब्जियां नाइटशेड और सोलैंसिस फैमिली में आते हैं उनमें निकोटिन पाए जाते हैं। आपको ये भी बता दें कि चाय में भी निकोटिन पाई जाती है। चाय की तो अधिकतर लोगों को लत लगी हुई होती है, वे रोज़ चाय पीते हैं। चाय में भी निकोटिन पाया जाता है, पर चाय में जो निकोटिन पाया जाता है वो इतना हमारे शरीर के लिए हानिकारक नहीं होता है, क्योंकि उसमें निकोटिन की मात्रा कम होती है। लेकिन अगर आप ज़्यादा चाय पीते हैं तो ये आपके शरीर पर असर कर सकता है, इसलिए अगर आप ज़्यादा चाय पी रहे हैं तो बेहतर होगा कि आप कम कर दें। अब बात करते हैं टमाटर की। हमारी सब्जियों में जो सबसे कॉमन सब्जी होती है वो होती है टमाटर। टमाटर में भी निकोटिन होता है, तो इसमें भी निकोटिन की मात्रा कम पाई जाती है अगर हम इसकी तुलना cigarette या tabacoo से करें, क्योंकि जब हम टमाटर को पकाते हैं तब उसमें निकोटिन की मात्रा कम हो जाती है और इसलिए वो हमारे शरीर के लिए हानिकारक नहीं होता। अब बात करते हैं दूसरी सब्जी की। दूसरी सब्जी है आलू यानी पोटैटोज़। आलू में भी निकोटिन पाया जाता है और इसमें भी निकोटिन की मात्रा कम होती है, जो हमारे शरीर के लिए ज़्यादा हानिकारक नहीं होती। अगला है ओकरा, यानी जो हमारी सब्जियों में लंबी भिंडी होती है उनमें भी निकोटिन पाया जाता है, लेकिन इनमें भी निकोटिन की मात्रा कम होती है। वो हमारे शरीर के लिए सेफ होते हैं, उसमें ज़्यादा मात्रा में निकोटिन नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट जो सब्जी है वो है गोभी यानी कॉलीफ्लावर। गोभी में भी निकोटिन होता है, पर इसमें भी कम मात्रा में ही निकोटिन पाया जाता है। ये भी हमारी सेहत के लिए सेफ ही होते हैं, ज़्यादा नुकसान हमारे शरीर को नहीं करते हैं। अगली है शिमला मिर्च यानी कैप्सिकम। शिमला मिर्च नाइटशेड में नहीं आते हैं, फिर भी इनमें निकोटिन पाया जाता है। इनमें भी निकोटिन की मात्रा कम होती है और ये भी हमारे सेहत के लिए सेफ होते हैं। हम बात करते हैं बैंगन की यानी कि ब्रिंजल। इसमें भी निकोटिन पाया जाता है और बाकी सारी सब्जियों की तुलना में बैंगन में सबसे ज़्यादा निकोटिन पाया जाता है। 10 किलो बैंगन एक cigarette के बराबर होता है। जी हाँ, 10 किलो बैंगन में जितना निकोटिन पाया जाता है उतना निकोटिन एक cigarette में पाया जाता है। साथ ही दोस्तों, इन सब्जियों के अलावा बाकी खाने की चीज़ों में भी निकोटिन पाया जाता है। जैसे कि हमारे घर में जो मसाले होते हैं उनमें भी थोड़ी बहुत मात्रा में निकोटिन पाया जाता है।
साथ ही जो बेरीज होती हैं, बेरीज में से हकलबेरी, गूसबेरी, तो इनमें भी निकोटिन पाया जाता है। तो मैंने आपको जितनी भी सब्जियों के नाम बताए उनमें निकोटिन तो होता है, लेकिन बहुत ही कम मात्रा में, जो हमारी सेहत को नुकसान नहीं पहुंचाता है। नंबर टू, हम जब भी बीमार पड़ते हैं तब हमें बुखार आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा होती है। लेकिन क्या आपको पता है कि हमें बुखार क्यों आता है? तो चलिए जानते हैं कि हमें बुखार क्यों आता है और शरीर का कितना तापमान बुखार माना जाता है। हमारे शरीर का तापमान हमेशा बदलता रहता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जब हम मेहनत का काम करते हैं और साथ ही जब गर्मी का मौसम होता है तब हमारे शरीर का तापमान कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाता है, लेकिन उसे बुखार नहीं कहा जाता है। बेसिकली हमारे शरीर में अंदर का तापमान त्वचा के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा होता है। हमारे शरीर का तापमान किसी वायरस या बैक्टीरिया या फंगस के संक्रमण के कारण बढ़ जाता है, तब उसे बुखार कहा जाता है। इन वायरसेस या बैक्टीरिया के संक्रमण के कारण ही हम बीमार पड़ते हैं और इन वायरस और बैक्टीरिया को पैथोजेंस कहा जाता है। तो बुखार का मतलब होता है कि हमें किसी बैक्टीरिया या वायरस का संक्रमण हो चुका है और बुखार वायरल इन्फेक्शन का एक लक्षण होता है। बुखार हमारे लिए अच्छा होता है। हमें बुखार आने से हमारे शरीर में जिन वायरसेस या बैक्टीरिया से संक्रमण हो चुका है वो ज़्यादा तापमान के कारण से मर जाते हैं। जो वायरस या बैक्टीरिया तापमान के प्रति संवेदनशील होते हैं वो मर जाते हैं और उनके संक्रमण कम होने में मदद मिलती है। बुखार हमारे रोग प्रतिकारी प्रणाली को सपोर्ट करता है ताकि जल्द से जल्द वायरस का संक्रमण कम हो जाए। जितना संक्रमण ज़्यादा होता है उतना तेज़ बुखार आने लगता है, लेकिन तेज़ बुखार हमारे लिए हानिकारक होता है क्योंकि शरीर के ज़्यादा तापमान की वजह से हमारी ज़रूरी रक्त कोशिकाएं भी मरने लगती हैं। हमारे शरीर में जब किसी वायरस या बैक्टीरिया का संक्रमण होता है तब सफ़ेद कोशिकाएं संक्रमण कम करने के लिए फाइट करती हैं। जब संक्रमण होता है तब सफ़ेद कोशिकाएं पैथोजेंस नामक केमिकल पैदा करती हैं, जिससे रक्त हवाओं में छोड़ा जाता है और इन केमिकल के कारण ही हमें बुखार आता है, यानी हमारे शरीर का तापमान बढ़ने लगता है। हमारे दिमाग में हाइपोथैलेमस नाम का एक छोटा सा हिस्सा होता है जो हमारे शरीर के तापमान को नियंत्रित करता रहता है। जैसे ही ये पैथोजन केमिकल दिमाग के हाइपोथैलेमस के पास पहुंचते हैं, वैसे हाइपोथैलेमस हमारे शरीर का तापमान बढ़ाता है, जिसे हम बुखार कहते हैं। इसी बुखार के कारण वायरस या बैक्टीरिया का संक्रमण कम होने में मदद मिलती है। हमारे शरीर का नॉर्मल तापमान 37 डिग्री सेल्सियस यानी 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। इससे तापमान कई बार कम ज़्यादा होता ही रहता है। जब शरीर का तापमान 38 डिग्री सेल्सियस यानी 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है तब उसे कम बुखार माना जाता है और जब तापमान 39 डिग्री सेल्सियस यानी 102.2 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है तब उसे तेज़ बुखार माना जाता है और शरीर का तापमान अगर 41 डिग्री सेल्सियस यानी 105.8 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है तब उसे बहुत तेज़ बुखार माना जाता है।
नंबर वन, आपने अक्सर देखा होगा कि petrol कार और डीजल कार की कीमतों में काफ़ी फ़र्क देखने को मिलता है। डीजल कार पेट्रोल कार से हमेशा महंगी होती है, लगभग एक से डेढ़ लाख तक का डिफरेंस देखने को मिलता है। लेकिन क्या आपको पता है कि सेम मॉडल होने के बावजूद भी डीजल कार पेट्रोल कार से महंगी क्यों होती है? तो चलिए जानते हैं कि डीजल कार पेट्रोल कार से महंगी क्यों होती है। डीजल कार पेट्रोल कार से महंगी होने के पीछे बहुत से कारण हैं, जिनमें से पहला है इंजन। पेट्रोल कार और डीजल कार के इंजन अलग तरह से काम करते हैं, मतलब पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन एक दूसरे से अलग होते हैं और दोनों के काम करने का तरीका भी अलग होता है। पेट्रोल काफ़ी ज्वलनशील और तुरंत वॉश में रूपांतरित हो जाता है, तो पेट्रोल इंजन के अंदर स्पार्क प्लग के द्वारा चिंगारी पैदा करके पेट्रोल का ज्वलन किया जाता है और पैदा होने वाली इंजन से पिस्टन का मूवमेंट होता है। लेकिन डीजल इंजन में स्पार्क प्लग का उपयोग नहीं किया जाता है। डीजल पेट्रोल की तरह शीघ्र ज्वलनशील नहीं होता है, साथ ही डीजल का कंप्रेशन रेशियो ज़्यादा होता है। तो डीजल इंजन में सिलेंडर के अंदर पिस्टन के कंप्रेशन से हवा को बहुत गर्म किया जाता है और इसी गर्म हवा के कारण डीजल का ज्वलन हो जाता है। तो डीजल इंजन को इसी प्रेशर और उच्च तापमान को सहन करना होता है, इसलिए इंजन में हार्ड और हाई क्वालिटी मटेरियल का उपयोग किया जाता है जो काफ़ी महंगा होता है और इसी वजह से इंजन की कीमत और ओवरऑल गाड़ी की कीमत बढ़ जाती है। साथ ही डीजल इंजन में हाई कंप्रेशन के लिए लंबे स्टॉक की ज़रूरत होती है, जिससे सिलेंडर साइज बढ़ानी पड़ती है, जो फिर से इंजन की कीमत पर प्रभाव डालता है। साथ ही ठंडी जगहों में डीजल कार के इंजन में ग्लो प्लग का इस्तेमाल किया जाता है। ग्लो प्लग एक गर्म करने वाला उपकरण होता है जो डीजल इंजन को शुरू होने में मदद करता है। ठंडे वातावरण में डीजल इंजन को स्टार्ट करने में दिक्कत आती है। ठंडे वातावरण के कारण डीजल इंजन पर्याप्त तापमान नहीं पैदा कर पाता है, इसीलिए वहाँ पर ग्लो प्लग का उपयोग किया जाता है, जो इंजन को अंदर से तापमान बढ़ाने में मदद करता है, जिससे इंजन जल्दी स्टार्ट हो जाता है। तो इसी ग्लो प्लग की वजह से भी इंजन की कीमत बढ़ जाती है। साथ ही डीजल इंजन के अंदर हाई प्रेशर को झेलने के लिए हाई क्वालिटी फ्यूल इंजेक्टर का प्रयोग किया जाता है, जो पेट्रोल इंजन के इंजेक्टर के तुलना में काफ़ी महंगा होता है। साथ ही डीजल इंजन में फ्यूल इंजेक्शन पंप भी काफ़ी महंगा होता है और इसी वजह से ओवरऑल इंजन की कीमत बढ़ जाती है। डीजल इंजन पेट्रोल इंजन की तुलना में ज़्यादा प्रदूषण करता है। डीजल इंजन हानिकारक hydrocarbon, carbon monoxide, nitrogen oxide और, और पर्टिकुलर मटेरियलों को फ़ायदा करता है। तो इनको कम करने के लिए खास प्रकार के फिल्टर्स लगाए जाते हैं, जिससे इंजन की कीमत और भी बढ़ जाती है। तो इनके अलावा भी कुछ एक्स्ट्रा पार्ट्स डीजल की कार में लगाने पड़ते हैं, जो पेट्रोल कार में नहीं होते हैं। तो अब आप जान ही गए होंगे कि डीजल कार पेट्रोल कार से महंगी क्यों होती है। उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि अपकमिंग videos के अपडेट आपको मिलते रहें। और videos को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।